दोस्तों, अगर आप भी जियो का 4G sim card use करते हैं और आप भी अपने 4G sim card को 5G में कन्वर्ट करना चाहते हैं एकदम फ्री में, साथ ही साथ में आपको यहाँ पर जो है अनलिमिटेड डेटा मिलता है, यानी कि आप जितना मर्जी चाहो उतना इंटरनेट का यूज कर सकते हो फ्री में। क्योंकि गाइस अभी ना जियो में ऑफर चल रहा है कि जितना मर्जी आप इंटरनेट यूज करो, वो भी 5G में, यानी कि स्पीड तो आपको बिल्कुल ऐसी मिलेगी, बिल्कुल चीते वाली स्पीड गाइस। लेकिन आपको वीडियो को ध्यान से और पूरा देखना है। मैं आपको कंप्लीट स्टेप बताऊंगा because मेरे पास दोनों mobile फोन यहाँ पर है, ये है एप्पल का और ये है यहाँ पर मेरे पास गूगल पिक्सल का android mobile फोन, यानी कि iOS है और यहाँ पर android है। तो कैसे आपको एक्टिवेट करना है 5G को, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आप सीख पाएंगे। हेलो गाइज, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar tech. तो चलिए सीखते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने mobile फोन पर माई जियो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इसको आप गूगल प्ले स्टोर से या एप्पल स्टोर से आसानी से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपको इसको ओपन करना है। जैसे आप इसको फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा, तो आप इसको यहाँ पर प्रोसीड कर लेंगे। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पर परमिशन मांगेगा, अलाउ कर लेंगे। तो चलिए हमने अलाउ कर लिया है, ओके। और अब गाइज आपको अपना जो जियो वाला mobile नंबर आपका है ना, उसी mobile नंबर को आपको यहाँ पर एंटर करना होगा और लॉगिन पर क्लिक कर देना है। तो आपके नंबर पर जियो की तरफ से एक ओटीपी मैसेज आएगा, वन टाइम पासवर्ड, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर फिल हो जाएगा। अदरवाइज आप चाहे तो इसको मैनुअली भी यहाँ पर एंटर कर पाएंगे। तो यहाँ पर हमारे पास ओटीपी आ चुका है, हमने फिलअप कर लिया है। अब हमारा यहाँ पर mobile नंबर से अकाउंट लॉगिन हो चुका है। अब गाइज आपको यहाँ पर दो चीज का ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज कि आपका mobile फोन 5G supported होना चाहिए, यानी कि आपका mobile फ़ोन पर 5G work करना चाहिए, तभी ये काम करेगा। और दूसरी चीज़ कि आपके सिटी में, आपके गांव में, शहर में 5G की सर्विस जियो की होनी चाहिए। तो अभी यहाँ पर हम बैक करते हैं। अब गाइस आपको ये चेक कैसे करना है, सबसे ऊपर आपको यहाँ पर एक सर्च का आइकन नजर आएगा, आपको सर्च के आइकन पर क्लिक करना है। अब आप यहाँ पर सर्च करेंगे jio 5G। जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे ना jio 5G, तो यहाँ पर गाइज आपको सबसे पहला जो ऑप्शन नजर आएगा वो है डिवाइस कॉम्पेबिलिटी। तो आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा वेट करना है। अब गाइज आपको सबसे पहले यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा कि आपका जो mobile फोन है वो कौन सी कंपनी का ब्रांड आप यूज कर रहे हैं। मान के चलिए गाइज कि यहाँ पर हमारा है गूगल का, गूगल पिक्सल है, हमारा android फ़ोन है। तो यहाँ पर मैं जो है अपने गूगल पिक्सल को यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ और यहाँ पर करता हूँ नीचे से क्लिक चेक। जैसे मैं चेक करूँगा, थोड़ा वेट करेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है कि यहाँ पर हमारा जो डिवाइस है ना, mobile फ़ोन है, वो सिर्फ 4G supported है। तो मैं यहाँ पर अपने android फ़ोन पर इसका यूज़ नहीं कर पाऊँगा। चलिए मैं आपको बैक करके दिखाता हूँ, दोबारा क्लिक करता हूँ। अभी ये वाला जो मेरा फ़ोन है ये है मेरा iPhone 13 प्रो मैक्स, तो यहाँ पर मेरा एप्पल का फ़ोन है। तो आप इस तरीके से यहाँ पर चेक कर लेना गाइस। तो यहाँ पर मेरा है 13 प्रो मैक्स, तो यहाँ पर मैं सेलेक्ट करता हूँ मॉडल नंबर।
और ये आ चुका है 13 प्रो मैक्स और यहाँ पर करता हूँ चेक और अभी आप देखिएगा यहाँ पर लिखा हुआ है कि congratulations your device is Jio true 5G ready. ठीक है, तो कोई बात नहीं, यहाँ पर हमारा पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब दूसरा स्टेप आपको कंप्लीट करना है कि आपकी सिटी में, आपके एरिया में क्या जियो का 5G network है। तो आपको दूसरा वाला जो ऑप्शन दिख रहा है 5G कवरेज चेक, तो आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद गाइज थोड़ा वेट करेंगे। अब आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि 304 सिटीज ऐसी हैं 32 स्टेट में कि जहाँ पर 5G बिल्कुल रेडी है। हालांकि आगे चलकर ये और बढ़ेगा अभी। तो यहाँ पर नीचे आपको बॉक्स नजर आएगा, यहाँ पर आपको अपना स्टेट को सेलेक्ट करना है, यानी कि राज्य को। हमारा uttarakhand है। अब गाइज यहाँ पर uttarakhand में ना कौन-कौन सी सिटी में यहाँ पर जो है जियो काम कर रहा है 5G में, तो यहाँ पर मसूरी है, देहरादून है, हल्द्वानी है, काठगोदाम और haridwar, rishikesh, रुड़की और रुद्रपुर। अभी मैं rishikesh में रह रहा हूँ, तो यहाँ पर जो मेरी सिटी में बिल्कुल काम कर रहा है प्रॉपर, कोई दिक्कत नहीं है।
और यार गाइस आप एक चीज़ भूल जाते हो वीडियो को लाइक करना, तो यार फटाफट से एक लाइक ज़रूर कर दो।
अभी हम आएंगे बैक और यहाँ पर आएंगे, हम इसको करेंगे होम पेज पर। होम पेज पर आने के बाद गाइज यहाँ पर आपको नीचे आना है और जैसे आप यहाँ पर नीचे आएंगे ना, यहाँ पर आपको इस तरीके से मैसेज दिखेगा, congratulation you have been upgraded to Jio welcome offer, unlock true 5G now. ठीक है, तो यहाँ पर आपको जो है गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। अगर आपको ये मैसेज यहाँ पर नहीं दिखता है तो आपको जियो कस्टमर केयर नंबर पे कॉल करना है और वहां पर जो है आप कंप्लेन कर लेंगे कि सर यहाँ पर मेरे पास ये ऑफर नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर हम जो है गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद थोड़ा वेट करेंगे। यहाँ पर अभी जो है आपका जो है डिवाइस से मैच करेगा। तो अभी गाइस दिखा रहा है कि सारी चीज़ें हमारी मैच हो चुकी है। चार स्टेप्स हैं, ये आपके मैच होने चाहिए, ग्रीन होने चाहिए, टिक। लास्ट वाला दिखा रहा है कि आपको अपने mobile फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है और आपको 5G को इनेबल करना है। यहाँ पर दिखा रहा है नीचे go to setting, mobile data, SIM और वॉइस एंड डेटा। तो चलिए कैसे करना है, चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ। हम जाएंगे सेटिंग्स में। अब यहाँ पर हमें क्लिक करना है mobile डेटा के ऊपर। गाइस अभी मैं iphone यूज़ कर रहा हूँ, हो सकता है android फ़ोन आप यूज़ कर रहे हो तो वहाँ पर थोड़ी बहुत सेटिंग आगे पीछे हो सकती है, तो आप आराम से ढूंढ लेना। तो यहाँ पर मैं mobile डेटा के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। अब गाइज यहाँ पर आप देखिएगा आपका sim card होगा, जिस भी sim card में आपका 5G होगा प्राइमरी sim card, तो उसको आपको सेलेक्ट करना है पहला वाला sim card को। तो अभी गाइज यहाँ पर आपको ऑप्शंस बहुत सारे नजर आएंगे, तो आपको जाना है नेटवर्क सिलेक्शन पर। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है 4G 5G का ऑप्शन नजर आ जाएगा। हालांकि कुछ कुछ फोन में ये दूसरी जगह शो करता है, बैक करता हूं मैं। अब यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है वॉइस एंड डेटा, तो आपको क्लिक करना है वॉइस एंड डेटा के ऊपर। अब यहाँ पर गाइज हमारा अभी लाइट सेलेक्ट है, तो अभी हम इसको करते हैं 5G ऑन, ठीक है। और यहां पर हमने इसको करने लगा ऑन। अभी हमारा ये हमने ऑन कर दिया गाइस 5G। तो अभी हमें क्या करना है, अपना जियो ऐप को ओपन करना है, बैक करेंगे और हम दोबारा से इसको चेक करेंगे। और थोड़ा सा मैं आपको लाइव दिखाता हूँ यहाँ पर ऑन करके कि क्या हमारा ये एक्टिवेट होता है नहीं होता है। अभी गाइस आप देखिएगा हमारा जो jio 5G है एक्टिवेट हो चुका है। आपको सिंपली यहाँ पर जो है एक्सप्लोरर ट्रू 5G पे क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आप देखिएगा कि आपका यहाँ पर दिखा रहा है congratulation you are upgraded to the 5G lite. तो अभी यहाँ पर आप देखो गाइस कि चेक प्लान पर आप क्लिक करेंगे नीचे से, तो यहाँ पर आप देखिएगा कि 5G trial यहाँ पर बिल्कुल अनलिमिटेड है। मैं जितना मर्जी चाहूँ उतना 5G data use कर पाऊंगा और आपको स्पीड भी बहुत अच्छी मिलेगी। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से अपने 4G Jio sim card को 5G में कन्वर्ट कर पाएंगे।